नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel bazar ke pandit पे। तो दोस्तों, कल अगर आप डिस्कशन देखे होंगे, अगर आपने लास्ट का वीडियो देखा होगा तो मैंने आपसे कल भी यही बोला था और मैंने आपको परसों भी यही बोला था कि लाइक मार्केट खुलते ही पहला जो देखिएगा एग्जीक्यूशन होना चाहिए वो आपका सेल ऑन राइस का होना चाहिए, यानी कि पहली एक प्रॉफिट बुकिंग दिख जाएगी अगर मार्केट गैप अप खुल रहा है। कल भी सेम स्ट्रैटेजी पे वर्क किया, वर्क देखिएगा प्रॉफिटेबल रहा। आप डिस्क्रिप्शन में देखिएगा टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा, जाके चेकआउट करिएगा। और आज तो ये स्ट्रैटेजी बहुत पावरफुल रही और विद इन स्कैल्प में लोगों ने बहुत अच्छा देखिएगा लर्निंग एंड अर्निंग करा है। तो ये सारी चीज़ें क्या होती हैं कि आप कितने ज़्यादा डेटाबेस फैक्ट को निकाल के बाहर ला रहे हो, लाइक आप डेटा कैसे एनालाइज करो ये बहुत मायने रखता है। जितने लोग भी केवल देखिएगा केवल एक ही चीज़ पर वर्क करते हैं, एक डोमेन में वर्क करते हैं, जैसे कैंडल देख रहे हैं तो कैंडल पे ही वर्क कर रहे हैं, तो मैं उनसे ज़रूर करूंगा कि कैंडल में अगर आप डेटा ऐड कर दोगे तो वो आपके लिए सप्लीमेंट एस्ट्रॉइड के जैसा वर्क करेगा। तो ये चीज़ बहुत ज़रूरी होती है। तो अब कल के लिए मुझे लगता नहीं कि रिलायंस इंडस्ट्री में उतनी ताकत बची है। रिलायंस इंडस्ट्री में ताकत ना बचने के दो कारण हैं, इसलिए Nifty से थोड़ा सा दूरी रखिए, क्योंकि Nifty 50 को जो एनर्जेटिक वे में ड्राइव करता है वो रिलायंस करता है। वो आपको पता भी है कि पिछले पाँच दिनों से रिलायंस अप में है, रिलायंस प्रॉफिटेबल है, मतलब रिलायंस गिर नहीं रहा, इसलिए भी Nifty आगे सस्टेन हो रहा है। लाइक एक क्लोजिंग देता है अच्छी, एक देखिएगा तेजी देता है, उसके बाद सस्टेन करता है। अब रिलायंस में पहला रीजन क्या है, क्रूड ऑयल के प्राइसेस तेजी से ड्रास्टिक फॉल हो रहा है क्रूड ऑयल में, और क्रूड ऑयल में ज़्यादा आवश्यकता से अधिक fall oil and gas companies के लिए अच्छे नहीं है। इसका मतलब लेस डिमांड लेस कंजम्पशन, और अगर लेस डिमांड होगी ऑयल एंड गैस की तो इनका ऑयल टू केमिकल जो बिजनेस है, जिसके रिजल्ट आपको जनवरी फर्स्ट वीक सेकेंड वीक में देखने को मिलेंगे, तो वो सीधा इंपैक्ट करेगा, वो भी इस पर्टिकुलर फेस्टिव सीजन में। तो आप देख रहे हैं कि आज भी यूके लंदन में इसका जीडीआर इतना अच्छा अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहा है, 0.5 की यहाँ पे आपको तेजी देखने को मिल रही है। तो ये एक वन ऑफ the देखिएगा रीज़न है कि अगर पॉजिटिव खुल जाते हैं या फिर देखिएगा फ्लैट खुलते हैं तो इसका मतलब मार्केट एक नीचे की देखिएगा आपको डायरेक्शन दे सकता है प्रॉफिट बुकिंग की, थोड़ी सी स्कैल्पिंग भर की, इतना नहीं कि मार्केट एकदम से मार्केट गिरने ही लगेगा। तो ये चीज़ें पहली आपकी स्ट्रैटेजी। सेकंड आपकी है देखिएगा HDFC bank. तो HDFC bank में जितनी तेजी होनी थी एक्चुअल में हो चुकी है, अब थोड़ा सा HDFC bank pause लेगा। ये मॉर्निंग का डेटा रिफ्लेक्ट हो रहा है आपको, इसलिए आपको यहाँ पे देखिएगा तेजी देखने को मिल रही है। बट ये मैं आपको बता रहा हूँ कि HDFC थोड़ा सा पॉज लेगा आने वाले दो दिनों में, क्योंकि RBI की यहाँ पे मॉनेटरी पॉलिसी भी होगी वो जो बैंकों के रिगार्डिंग है, और बैंकों को लेकर कुछ ना कुछ तो देखिएगा लिटिल बिट स्ट्रिक्टनेस वाली बात जरूर होगी। जब स्ट्रिक्टनेस वाली बात होगी तो देश का सबसे बड़ा प्राइवेट लेंडर वहां पे देखिएगा प्रॉफिट बुकिंग शो करेगा।
तो ये एक बात होगी। फिर अगर आप देखेंगे डॉलर 104 का लेवल कल रात को इसने तोड़ा था और वहीं पर आके खड़ा हुआ है। एनी टाइम कोई भी डेटा अगर इकॉनमी के फेवर में आता है, आज भी आना है, कल भी आना है और परसों भी आना है, एनी टाइम, तो ये आपको 104.5 पे देखने को मिलेगा। कितना? 104.5 के पास देखने को मिलेगा। और उसके बाद आपको पता ही है कि ये कितना ज़्यादा इम्पैक्टफुल रहेगा हमारी करेंसी के लिए और इससे करेंसी सीधा देखिएगा प्रॉब्लम में भी आएगी। फिर अगर आप देखेंगे तो क्रूड ऑयल के प्राइसेस लगातार घटना कोई अच्छी बात नहीं है, इसका मतलब डिमांड नहीं आ रही है चाइना की तरफ से। मेटल में भी डिमांड नहीं आएगी, कंजम्पशन घटेगा, इनकम्स घटेंगी, डेटा खराब आएगा, इकोनॉमिक एक्टिविटी स्लो होगी, जिसका बहुत बड़ा इम्पैक्ट पड़ेगा पूरे विश्व भर के मार्केट में, जो कि अच्छी बात नहीं है। फिर अगर आप देखेंगे तो डाउ फ्यूचर्स अभी भी कॉन्फिडेंट दिख ही नहीं रहे, मतलब अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे कोई कॉन्फिडेंस नहीं है, टेक फ्यूचर्स हो या डाउ फ्यूचर्स हो, तो वो कॉन्फिडेंस की कमी है क्योंकि ग्लोबल डेटा कहीं ना कहीं पेनफुल है। और कल के लिए आपका 47,100 का लेवल अगर आपको कहीं देखने को मिल जाता है तो फिर आपका देखिएगा जो नीचे का सपोर्ट है वो आपका रहेगा, प्रॉफिट बुकिंग आपको देखने को मिलेगी पहले तो। और कहीं से भी देखिएगा 46,740 का लेवल टूटता है तो फिर आपको 46660 का लेवल देखने को मिलेगा और ये टूटा तो सीधा 46,500 का लेवल देखने को मिलेगा। तो फोकस करिएगा, निफ्टी बैंक बहुत जल्दी से मूव देगा। निफ्टी 50 की अगर आप बात करेंगे तो यहाँ पे अभी भी डेटा बना हुआ 880, जब तक ये नहीं टूटेगा तब तक कोई दिक्कत नहीं है। ये जैसे ही टूटेगा तो आपको 660 तक के दर्शन हो सकते हैं। ऊपर की तरफ हर्डल बनेगा 21075, यहाँ पे मिल जाता है तो प्रॉफिट बुकिंग जरूर देखने को मिलेगी। फोकस करिएगा, वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करिएगा। Thank you so much.